Hello friends, welcome to my channel. और आज हम बनाएँगे एक सिलाई वाला प्लाजो, सिंपल प्लाजो, बहुत आसान है, वो भी ट्रिपल एक्सेल साइज़ में। और ये वाला प्लाजो जो मैंने बनाया है ये है ट्रिपल एक्सेल साइज़ में। तो इसके लिए ये देखिए मैंने ये दो मीटर से बिल्कुल थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा है, सवा दो मीटर ही होगा क्योंकि इसकी लेंथ ज़्यादा है। तो सबसे पहले प्लाजो की हम लंबाई रख लेंगे और लंबाई आपकी जितनी तैयार लंबाई है उसमें दो इंच हमें इलास्टिक मोड़ने के लिए रखना है और नीचे एक इंच हमें फोल्ड करने के लिए रखना है। और लंबाई रख के ये देखिए यहाँ से मैं मूरी रख रही हूँ। मूरी जितनी आपको खुले रखनी है ना आप उतना रख सकते हो। और मैंने ये साढ़े दस रखी है। और अब हमें ऊपर से रखनी है कमर। तो कमर हमारा ये लूज़ प्लाजो है तो मैं खुला ही रखूँगी, मैंने पूरा ही रख लिया है, सिर्फ आसन के घेरे के लिए मैंने ढाई इंच छोड़ा है बस। बाकी फिर यहाँ से ये देखिए नीचे को मैंने लिया है आसन। और आसन देखिए ये ट्रिपल एक्सेल साइज़ प्लाजो है तो ये आसन इसका ज़्यादा ही होगा। वैसे मैक्सिमम साढ़े चौदह या चौदह के बीच में होता है, इसका मैंने रखा सोलह इंच, आधा इंच सिलाई के लिए तो साढ़े सोलह इंच मैंने रखा, ऊपर से इलास्टिक के लिए मुड़ेगा भी। और इस तरह से अब मैंने आसन की गुलाई दे ली। और अब हमें आसन की गुलाई को नीचे मूरी से इस तरह से शेप में देना है। आपके पास स्केल है तो उससे आसान रहेगा, मेरे पास स्केल नहीं है पर मैंने ऐसे ही इसकी जो है शेप इसमें दे ली। आपके पास है तो आप ना स्केल से दीजिए। देखिए ये अब हमारा ड्राफ्ट बन चुका है, अब हम इसको कट करेंगे। और फ्रेंड्स अगर आप मेरी वीडियो में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है ना जल्दी से मिल जाए। आगे मैं इसमें इलास्टिक का लगाने का सबसे आसान तरीका आपको मैं बताऊंगी प्लाजो में, और उस तरीके से सबसे आसानी से इलास्टिक जो है ना लग जाती है। देखिए प्लाजो हमारा कट हो चुका है और सबसे पहले हमें जो है ना इस तरह से आसन में सिलाई लगानी है और नीचे से फिर हमें इसको इस तरह से फोल्ड करना है। वो आप अपने मार्जिन के हिसाब से देखिए आपने कितना मार्जिन नीचे जो है छोड़ा है। देखिए मैंने इसको इस तरह से नीचे से जो है ये भी फोल्ड कर लिया है और अब हमें सिर्फ इलास्टिक का काम है और इसमें एक सिलाई इस तरह से लगा लेनी है। इलास्टिक हमें जो है जितनी आपकी कमर है उसमें आप दो या ढाई इंच माइनस कर लीजिए, वो लेनी है। और पहले इलास्टिक को इस तरह से एक के ऊपर एक रख के हमें ना जोड़ लेना है। ये देखिए इस तरह से इलास्टिक को मैंने एक के ऊपर एक रख के जोड़ लिया है और फिर इस तरह से हमें रखेंगे। और इस तरह से ना इलास्टिक बहुत अच्छे तरीके से आती है, आसानी से आ सकती है। अगर आप बिगनर है ना तो ये वाला तरीका ट्राई कीजिए, बहुत ज़्यादा आसान और अच्छा है। बिगनर ही नहीं, कोई भी अगर इस तरीके को जो है इलास्टिक ऐसे लगाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा आसानी से हमारी इलास्टिक लगती है और परफेक्ट इलास्टिक जो है हमारी लगती है। ये देखिए इस तरह से इसमें इलास्टिक में हमें सिलाई नहीं लगानी है, बस हमें यही ध्यान रखना है। हम सिलाई लगाते जाएंगे और पीछे को इस तरह से इलास्टिक को खींचते रहेंगे और पीछे को चुन्नट जो है बनाते जाएंगे। तो इस तरह से हमारी इलास्टिक जो ना बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए बस हमें इलास्टिक में सिलाई नहीं लगानी है, बस यही हमें ध्यान रखना है। और इस तरह से हम चुन्नट इसमें बनाते जाएंगे। ये देखिए मैंने इसमें इलास्टिक लगा ली है। अब आप चुन्नट को सेट कर लीजिए और फिर खींच के हमें यहाँ पे एक या दो सिलाई हमें इधर लगा लेनी है।
और नीचे देखिए, अब इधर भी ये सिलाई लगा लेंगे और फिर हमारा जो है सिंपल प्लाजो बन के जल्दी से तैयार हो जाएगा। देखिए मैं इस तरह से इलास्टिक को खींच के लगा रही हूँ और बहुत आसान है इसको बनाना। और अगर आपको इसमें कुछ भी समझ ना आया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। मैं ट्राई करूँगी आपको अगली बार फिर से अच्छे से समझाने के लिए। हमारा सिंपल प्लाजो एक सिलाई वाला प्लाजो बन के तैयार है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग. मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।